जनपद मिर्जापुर में स्थित इस जिला हॉस्पिटल की इस वक्त सर्वत्र चर्चा हो रही है और सभी की जुबान पर ये सुना और जो है देखा भी जा रहा है कि मंडलीय अस्पताल में कैंसर से पीड़ित महिला का सफल ऑपरेशन के बाद तमाम ऐसे मरीजों के अंदर भी बहुत ही एक ऊर्जा का किरण दिखाई दे रहा है, आशा का किरण जग चुका है। हमारे साथ इस संपूर्ण सफल ऑपरेशन का नेतृत्व करने वाले डॉक्टर तरुण सिंह जी भी हैं और जिन्होंने इस पूरी ऑपरेशन को सफल अंजाम दिया है। बहुत स्वागत है सर आपका।
Thank you, thank you so much.
चर्चा है कि वो अस्पताल जहाँ छोटे-छोटे समस्याओं को लेके रिफर कर दिया जाता था, पहली बार जनपद मिर्जापुर के अंदर कैंसर से पीड़ित महिला का सफल ऑपरेशन हुआ है। कितना चैलेंजपूर्ण था और कितना जो है आपको प्रेरित किया ये करने?
जी, एक्चुअली काफ़ी चैलेंजिंग था। हमारे यहाँ जब से मैं चार्ज देख रहा हूँ तब से मुझे पता चला कि हमारे यहाँ राजेश सिंह ऑन्को सर्जन ज्वाइन किए हैं और उनका कोई यूटिलाइजेशन नहीं हो पा रहा था, कोई यूज़ नहीं हो पा रहा था। तो मैंने उनसे बात किया, उनको मोटिवेट किया, उन्होंने बताया कि सर ये चैलेंजेज हैं, इस वजह से ऑपरेशन नहीं हो पाएगा कैंसर का। तो जो जो चैलेंजेस थे उसको हमने एक्सेप्ट किया और उसको दूर करने की कोशिश की और काफ़ी प्रयास किया गया उसके लिए, टीम बनाई गई और सारे चैलेंजेस को जितनी भी रिक्वायरमेंट थी, जितनी डिमांड थी, सब फुलफिल कराया गया। <coughs> और सर्जन को और सर्जन की टीम को और डॉक्टर राजेश को मोटिवेट किया गया और उन्होंने रिस्क लेने के लिए वो तैयार हुए। हमने बोला कि आप लोग करिए, जो भी सपोर्ट और जो भी सप्लीमेंट चाहिए हम प्रोवाइड कराएंगे। तो टीम ने पूरा भरोसा जताया मेरे ऊपर और उन्होंने प्लान किया। और एक चौथी सर्जरी थी, ये भी सर्जरी काफ़ी बड़ी सर्जरी थी। ये चौथी सर्जरी हुई जो कि नीलम नाम की पेशेंट है, उनका सर्जरी किया गया और सफल ऑपरेशन हुआ। इस ऑपरेशन में सबसे चैलेंजिंग था जनरल एनेस्थीसिया देना, क्योंकि हमारे यहाँ अभी तक स्पाइनल में ही केस होते थे और जीए का ये पहला केस हुआ। जीए का केस देने के बाद बहुत सारी दिक्कतें आती है, कभी-कभी पेशेंट जीए से आउट नहीं हो पाता है, तो उसके लिए उसको वेंटिलेटर पे रखना पड़ता है, कभी-कभी काफ़ी टाइम लग जाता है जीए से आउट होने में। तो ये सारे चैलेंज थी। हमारे पास वेंटिलेटर है, एबीजी मशीन है, डिफिब्रिलेटर है और मॉनिटर है और सारे ट्रेंड स्टाफ हैं, हमारे पास कंप्यूटर एनेस्थेटिस्ट हैं। तो एनेस्थीसिया की टीम टीम हमने तैयार की और उन्होंने जीए देने के लिए जो भी रिक्वायरमेंट थी मांगी, उनको पूरा किया गया। और जनरल एनेस्थीसिया में पहला ऑपरेशन हुआ है मिर्जापुर में, अपने डिविजनल हॉस्पिटल में, और ऑपरेशन सफल रहा। करीब तीन से साढ़े तीन घंटे ऑपरेशन चला और इसके लिए हमारी सारी जो एनेस्थीसिया और सर्जन की टीम थी उनको बहुत बहुत बधाई।
सर, आप कह रहे हैं कि चौथा ऑपरेशन था, क्या तीन इसके पूर्व कैंसर के मरीजों का ऑपरेशन हो चुका है?
जी, इसके पहले कैंसर के तीन ऑपरेशन हो चुके हैं, जिसमें एक स्मॉल इंटेस्टाइन का कैंसर था जो काफ़ी बड़ा केस था। इंटेस्टाइन के एक सेगमेंट को काट करके रिसेक्ट करके और एनास्टोमोसिस किया गया बाकी पार्ट को। इसके अलावा एक ओवरी का काफ़ी बड़ा ऑपरेशन था, ओवेरियन कैंसर, और चौदह साल की बच्ची थी। उसके अलावा एक और ऑपरेशन हुआ है, चौथा ऑपरेशन था।
ये ब्रेस्ट कैंसर से रिलेटेड ये पहला ऑपरेशन था।
जी, कार्सिनोमा ब्रेस्ट का पहला ऑपरेशन था, स्टेज थ्री का कैंसर था, डक्टल सेल कार्सिनोमा था। इसमें एक्सिलरी लिम्फ नोड इन्वॉल्व थे, मेटास्टेसिस थी और लोकल इन्वेजन भी काफ़ी ज़्यादा था ऑपरेशन किया गया और ऑपरेशन सफलपूर्ण रहा और मरीज वार्ड में है, स्टेबल है।
प्रायः ये सुनने को मिलता है कि सर्वाधिक कैंसरों में अगर महिलाओं महिलाएँ प्रभावित हैं तो ब्रेस्ट कैंसर से ही हैं। हजारों की संख्या में लोग आपको सुन रहे हैं, देख भी रहे हैं। लोगों की उम्मीदें काफ़ी बढ़ गई हैं। आपको लगता है कि इस वक्त ये आपका अस्पताल तमाम मरीजों को एडमिट करने के लिए और उनका ऑपरेशन करने के लिए सक्षम है?
जी बिल्कुल, हमारे डॉक्टर राजेश सिंह काफ़ी कॉम्पिटेंट सर्जन हैं। न्यूरो सर्जरी को छोड़ करके हम लोग ऑलमोस्ट सारे कैंसर की सर्जरी यहाँ पे करेंगे और उसके लिए हम लोग ने अभी देखिए महिलाओं में मोस्ट कॉमन जो सर्जन होता है, सर, जो कैंसर होता है सर्वाइकल कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर होता है। तो सर्वाइकल कैंसर के लिए स्क्रीनिंग होती है, पैप स्मीयर होता है, वो यहाँ पे नहीं होता था। इसके लिए हमने महिला हॉस्पिटल के अपने गायनकोलॉजिस्ट से बात, गायनकोलॉजी के जो एचओडी थी डॉक्टर जूही देशपांडे, उनसे बात किया, डॉक्टर पारुल सचान जो पैथोलॉजी की एचओडी है उनसे बात किया। इन लोगों ने अपनी सहमति जताई कि हम लोग पैप स्मीयर करेंगे तो हम लोग सर्वाइकल कैंसर की स्क्रीनिंग भी बहुत जल्दी शुरू कर देंगे और इनिशियल स्टेज में अगर डायग्नोस हो जाता है तो वो हंड्रेड परसेंट क्योरेबल है। स्टेजेस जैसे जैसे बढ़ते बढ़ जाते हैं वैसे वैसे लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम होती जाती है और एक स्टेज के बाद केवल पैलिएशन होता है, फिर क्यूरेबल सर्जरी नहीं हो पाती है।
जी, सर्वाइकल कैंसर के भी बारे में चर्चा है कि इसका इसकी भी वैक्सीन आ गई है या आने वाली है, इसके बारे में थोड़ा क्लियरिटी बताएँ, काफ़ी कंफ्यूजन है।
जी देखिए, अब नई गाइडलाइन आ गई है, एचपीवी वैक्सीन होती है, चौदह साल के बाद लगाया जाता है, महिलाओं को, लड़कियों को चौदह साल के बाद वैक्सीन लगाया जाता है। अब तो पहले बड़ी औरतों को नहीं लगाया जाता था, अब लेकिन यह हर एज की औरतों को सर्वाइकल कैंसर का वैक्सीन, एचपीवी वैक्सीन जो आती है वो लगाया जाता है। और मेल में भी एचपीवी ह्यूमन पेपिलोमा वायरस काफ़ी कॉमन है, तो मेल के लिए भी अब इंडिकेटेड हो गया है सर्वाइकल कैंसर का, सॉरी एचपीवी वैक्सीन लगाया जाना मेल के लिए भी इंडिकेटेड हो गया है। तो इसके लिए लोग जागरूक हों, आप लोगों के माध्यम से हम लोग मैसेज देते रहते हैं अलग-अलग प्लेटफॉर्म से, और मीडिया का भी इसमें अच्छा सपोर्ट रहा है कि उन्होंने हमारी चीज़ों को लोगों तक पहुंचाने में मदद किया है। तो सर्वाइकल कैंसर अगर इनिशियल स्टेज में डायग्नोस हो जाएगा तो वो पूरी तरह से ट्रीट क्यूरेबल है, ट्रीटेबल है।
सर एक अंतिम सवाल, चूंकि कहा जाता है कि किसी के भी सफल ऑपरेशन के पीछे दृढ़ इच्छा शक्ति होती है और सामाजिक रूप से या प्रशासनिक रूप से कितना आपको बल मिलता है, कितना सकारात्मक माहौल है इस वक्त? सरकार भी कह रही है कि अब सरकारी अस्पताल में मरीजों को बड़े हॉस्पिटल्स की तुलना में उनको तमाम सुविधाएं मुहैया हो रही हैं।
हाँ जी, देखिए इसमें एक चीज़ स्पष्ट कर देना चाहेंगे कि फ़ेज़ वन, फ़ेज़ टू और फ़ेज़ थ्री के जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं उसमें हम लोग काफ़ी अच्छी पोजीशन पे हैं इस समय। और आर्थोपेडिक में और सर्जरी डिपार्टमेंट में बहुत अच्छा काम हो रहा है। आर्थोपेडिक में हम लोगों ने बहुत ज़्यादा इम्प्लांट लगाए, बहुत ज़्यादा हमने आयुष्मान के केसेस किए जो कि ऑलमोस्ट जीरो होता था हमारे यहाँ। सर्जरी में भी आयुष्मान केसेस शुरू हो गए हैं।
कैंसर को लेकर के ये कहना है कि कैंसर की सर्जरी शुरू कराना, जैसे कि मैंने पहले बताया, काफ़ी चैलेंजिंग था और उस चैलेंज को हम लोगों ने एक्सेप्ट किया। क्योंकि जिस महिला का ब्रेस्ट कैंसर का सर्जरी था, उन्होंने बोला कि हम सर मर जाएँगे लेकिन बनारस नहीं जा पाएँगे, हमारी स्थिति नहीं है। तो हमें लगा कि नहीं, अब एज ए ह्यूमन बीइंग हम लोगों के पास अगर रिसोर्सेज हैं, गवर्नमेंट ने भी रिसोर्सेज प्रोवाइड कराए हैं, एडमिनिस्ट्रेशन का भी सपोर्ट रहता है, हमारे प्रिंसिपल साहब का भी सपोर्ट है, तो हम लोगों ने जो भी सारी चीज़ें रिसोर्सेज प्रोवाइड कराई, उनको मोटिवेट किया, उनको तैयार किया और लोगों ने हमारे ऊपर भरोसा जताया और शुरू किया। ऑपरेशन हुए, चार चार ऑपरेशन हुए, सफलपूर्ण रहे। इसमें सबका सहयोग रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने हमसे बात किया। तो आप मंडलीय अस्पताल के एसआईसी तरुण सिंह जी थे, जो बहुत ही बेबाकी से और दृढ़ इच्छा शक्ति से भरपूर दिखाई दिए।
Thank you, thank you so much.
सरकार का जो स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो निरंतर दावा रहता है, वो आज मिर्जापुर के इस जिला अस्पताल में सीधे सीधे दिखाई देता प्रतीत हो रहा है। जनपद मिर्जापुर का मंडलीय अस्पताल इन दिनों समूचे उत्तर प्रदेश में चर्चा का विषय बना हुआ है। गरीब असहाय महिला ब्रेस्ट कैंसर से पीड़ित होने के बाद हर जगह से निराशा लग चुका था। उसके बाद मंडली अस्पताल जनपद मिर्जापुर में तमाम डॉक्टर उस वक्त भगवान का रूप लेके सामने आए जब उस गरीब महिला के ब्रेस्ट कैंसर का सफल ऑपरेशन इसी परिसर में संपन्न हुआ। हमारे ठीक पीछे जो है ऑपरेशन थिएटर भी है। और लोगों का क्या मानना है इस समूचे प्रकरण पर, आप क्या कहना चाहेंगे जिस तरीके से सफल ये हुआ है?
नीलम का जो ऑपरेशन हुआ है वो बहुत ही निहायत गरीब हमारे यहाँ बर्तन मांजती है। ये उनका बेटा है, हमारे यहाँ काम करता है और जब वो सब जगह से थक गई तो हमारे पास आई। मैं तरुण सिंह साहब के पास आया, कमल साहब के सब पास आया। हमने उनसे गुहार लगाई, कहन कि गुहार क्यों लगा रहे हैं, हमारा लोग का तो काम ही वही है। हम लोग तो चाहते हैं कि मिर्जापुर जनपद में जितने भी मतलब हम लोग सेवा कर सके जब तक हैं यहाँ, उससे बढ़िया और क्या होगा। हम लेके आए।
एक बात बताइए, कैंसर जैसे गंभीर समस्या से निजात पाने के लिए लाखों लाख रुपया लोगों का खर्च होता है। उत्तर प्रदेश के जनपद मिर्जापुर के इस अस्पताल में कितना रुपया खर्चा हुआ आपका?
मेरा एक रुपया नहीं लगा है, एक भी रुपया नहीं लगा है। बस खाली हम प्रयास किए, बिना पैसे का यहाँ ऑपरेशन हो गया। और जो यहाँ पे राम और हनुमान के रूप में डॉक्टर साहब लोग हैं, जो आरबी कमल साहब, तरुण सिंह साहब, ये लोग निहायत मतलब मेहनती। और हमारा नाम सुनील कुमार मेहरोत्रा है।
आपका क्या नाम है? हम उनके बेटे से ही जानने का प्रयास करेंगे। हाँ। अपना नाम बताओ बेटा।
चंदू नाम है हमारा।
तुम्हारी मम्मी का ऑपरेशन हुआ है?
हाँ हुआ है। नीलम नाम है उनका।
कुछ पैसा वगैरह खर्च हुआ है?
एक रुपया भी नहीं लगा।
कुछ ताज्जुब हो रहा है आपको कि इतना बड़ा जो है ऑपरेशन और एक पैसा खर्चा नहीं हुआ?
बहुत ताजुब हो रहा है, बहुत ताजुब सबको हो रहा है। अब पूरे जनपद के जितने भी लोग हैं यहाँ पे अब आना शुरू कर दिए, ऑपरेशन शुरू हो गया। बस यहाँ पे थीमों की व्यवस्था नहीं है, इसलिए गरीबों का भी आगे का जो है उपचार संभव नहीं हो पा रहा है। वो भी डॉक्टर साहब लोग प्रयास कर रहे हैं। आरबी कमल साहब,
आपको क्या लग रहा है कि सरकार जो कहती है डबल इंजन की सरकार, क्या वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में अच्छा काम कर रही है?
हाँ अच्छा काम कर रही है।
क्या कहना चाहेंगे अगर आपको योगी जी सुन रहे हैं, मोदी जी सुन रहे हो तो?
ये कि ये हॉस्पिटल में समझ लीजिए उम्मीद ये हम ये नहीं सोचे कि मतलब कि बनारस और क्या नाम है दिल्ली मुंबई यहाँ से जो है धक्के खाने से बढ़िया ये सरकारी हॉस्पिटल में मैंने ये नहीं सोचा था कि जो है इतना अच्छा काम हो जाएगा और ये ऑपरेशन सक्सेस हुआ।
आने वाले समय में अगर आरबी कमल साहब और तरुण सिंह साहब जैसे लोग यहाँ रहेंगे, जब तक ये लोग हैं तब तक अस्पताल दिन पे दिन प्रगति के रास्ते पे चलता जा रहा है और यहाँ पे जो भी संभव प्रयास हो रहा है वो लोग अपने स्तर से कर रहे हैं। जो व्यवस्था यहाँ थीमों की कैंसर पीड़ित के लिए नहीं है वो भी प्रयास कर रहे हैं। अगर वो हो जाएगा तो गरीबों, गरीब लोग और चाहे जो हो सबका भला यहाँ से हो।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। तो जिस तरीके से आ, मरीज, मरीज के परिजन, तीमारदार, परिचित और समूचा जनपद इस बात का गवाही तस्दीक दे रहा है कि वास्तव में जनपद मिर्जापुर का मंडलीय चिकित्सालय इस वक्त तमाम कैंसर के मरीजों के लिए भी काफी वरदान साबित हो रहा है। मिर्जापुर से टीवी हंड्रेड के लिए वीरेंद्र गुप्ता की रिपोर्ट।